मैं ऐसे फतवों को नहीं मानती हूँ क्योंकि ये फतवे जारी करते रहते हैं आए दिन आए दिन। जब भी मैं कोई पूजा अर्चना को लेकर कुछ भी करती हूँ, अच्छा लगता है मुझे ये सब करना, तभी ये फतवे जारी करते हैं।
इस्लाम सिर्फ अल्लाह की पूजा, अल्लाह की परस्तिश सिखाता है।
आज से डेढ़ साल पहले भी जब मैंने मंदिर की स्थापना की थी तब भी इन्होंने इसी तरह से फतवे जारी किए थे। मेरे पोस्टर भी लगवाए थे जिंदा जला के मारने के मेरे बच्चों के साथ। और फतवे जारी करके ये क्या मेरी ज़िंदगी तो नहीं छीन लेंगे मुझे? मतलब बिल्कुल सर तो मेरा अलग नहीं कर देंगे, धड़ से अलग नहीं कर देंगे ना। फतवे जारी करके एक यही तो साबित करके दिखाएंगे ये मुसलमान नहीं रही, मुसलमान नहीं है, ये हिंदू हो गई। और ये तो कहते हैं ये सब मौलाना कुछ भी कहें कहते रहें, इनके कहने से मैं ना तो हिंदू बनूंगी ना मुसलमान बनूंगी, लेकिन मैं एक इंसान हूँ, मैं एक इंसान ही रहूँगी, दोनों धर्मों को मानने वाली।
Ruby Khan इस वक्त मेरे साथ ही मौजूद हैं, हम उनके घर पर मौजूद हैं। Aligarh की बात करें तो खासतौर पर एक ऐसा सेंसिटिव ये इलाका है पूरा शहर, क्योंकि बड़ी आबादी जो है वो यहाँ पर मुसलमानों की है। ऐसे में उस भीड़ में एक चेहरा जब किसी से अलग नजर आता है तो जाहिर है वो सुर्खियां बटोरता है। इसलिए आज सुबह से ही Ruby Khan लगातार यहाँ पर मीडिया से बातचीत कर रही हैं, उनके घर पर लोगों का आना जाना जारी है। देखिए, हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहाँ बचपन से बच्चे बच्चे को सिखाया जाता है कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, वतन है हिंदू सता हमारा। और Ruby Khan भी यही कह रही हैं कि हम हिंदुस्तान में रहने वाले हैं और हर मजहब यही सिखाता है कि आप अल्लाह की पूजा करें या Ruby Khan की तरह यहाँ पर आप देखें गणेश जी की प्रतिमा है और पीछे उन्होंने घर में मंदिर की स्थापना की हुई है। ये एक मुसलमान परिवार है जो नमाज भी पढ़ते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, आयत भी पढ़ते हैं। इनके घर में आपको लड्डू गोपाल भी दिखेंगे, हनुमान जी भी दिखेंगे, शिव पार्वती की जोड़ी नजर आ रही है। तो भगवान श्री गणेश उत्सव क्योंकि देश भर में मनाया जा रहा है तो उन्होंने भी यहाँ पर गणेश प्रतिमा स्थापित की है, बाकायदा विधि विधान से यहाँ पर दीप प्रज्वलित किया है। दिन रात वो पूजा करती हैं, सिर्फ नाम के लिए या दिखावे के लिए जो उनके ऊपर आरोप लग रहा है, ऐसा यहाँ पर आकर मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा। Ruby Khan मेरे साथ मौजूद हैं। रूबी जी, बड़े आरोप आप पर लगना शुरू हो गए हैं और फतवे जारी हो रहे हैं। कहा जा रहा है कि अब आप मुसलमान नहीं हैं, या तो आप मुस्लिम इस्लाम त्याग दें या हिंदू धर्म अपना लें।
मैं ऐसे फतवों को नहीं मानती हूँ क्योंकि ये फतवे जारी करते रहते हैं आए दिन आए दिन। जब भी मैं कोई पूजा अर्चना को लेकर कुछ भी करती हूँ, अच्छा लगता है मुझे ये सब करना, तभी ये फतवे जारी करते हैं, इससे पहले कुछ नहीं करते। तो आज से डेढ़ साल पहले भी जब मैंने मंदिर की स्थापना की थी तब भी इन्होंने इसी तरह से फतवे जारी किए थे। मेरे पोस्टर भी लगवाए थे जिंदा जला के मारने के मेरे बच्चों के साथ, और इस्लाम से खारिज करने के, कैसे निकालो, ये हिंदू हो गई है, ये मुसलमान नहीं रही। और अब मुझे अच्छा लगा, मैंने गणेश जी की, भगवान जी की मूर्ति अपने घर में स्थापित की सात दिनों के लिए, और मैं इनको विसर्जन करने के लिए भी लेकर जाऊंगी बड़े धूमधाम के साथ, जैसे विसर्जन होते हैं।
तो मुझे कोई नहीं रोक सकता। ये फतवे जारी कर रहे हैं, ये मौलाना, ये सच्चे मुसलमान नहीं हैं। इन्हें हिंदू और मुसलमान को साथ में रहने से परेशानी होती है, जो मतलब एकता की जो मिसाल होना चाहिए वो ये चाहते नहीं हैं। जब ये हिंदुस्तान में रहते हैं तो हिंदुस्तान जैसी बात नहीं है इनके अंदर, तो ये फतवेदारी दे रहे हैं, इसीलिए दे रहे हैं कि कैसे ही हमारा हिंदुस्तान अलग अलग हो, टुकड़े हों इसके।
जी रूबी जी, हर हिंदुस्तानी यही मानता है कि सर्वधर्म समभाव की जो भावना है हम इसमें जीते हैं, लेकिन फतवों का डर है कि मुसलमानों में बड़ा तबका जो है वो खुलकर भगवान की पूजा अर्चना नहीं करते, मंदिर नहीं जाते। आपके ऊपर हमले भी हो चुके हैं, धमकियां मिल चुकी हैं आपको, फतवे जारी होते हैं, इस्लाम से बहिष्कार की बात कही जा रही है। डर नहीं लगता एक मुसलमान होकर इतना बेखौफ आप कैसे हैं?
मुझे डर नहीं लगता क्योंकि ये लोग पहले कर चुके हैं मेरे साथ में, पहले भी मेरे ऊपर हमले करवा चुके हैं, हमले हो चुके हैं, फायरिंग वगैरह हो चुकी है। लेकिन बस क्या है, छोटे छोटे बच्चों को देखकर मैं थोड़ा सा डरती हूँ, वरना मुझे अपनी जान से कोई डर नहीं लगता। मैंने सोच लिया है एक बार मुझे करना क्या है, मेरे लिए भगवान और अल्लाह एक है, मैं दोनों को मानती चली आई हूँ, दोनों को मानती रहूँगी। और फतवे जारी करके ये क्या मेरी ज़िंदगी तो नहीं छीन लेंगे मुझे, मतलब बिल्कुल सर तो मेरा अलग नहीं कर देंगे, धड़ से अलग नहीं कर देंगे ना। फतवे जारी करके एक यही तो साबित करके दिखाएंगे ये मुसलमान नहीं रही, मुसलमान नहीं है, ये हिंदू हो गई। और ये तो कहते हैं, ये सब अब भी कहते हैं फतवे जारी कर देंगे, तब भी मुझे कोई इनसे खतरा नहीं है।
आज सुबह मौलाना साहब बैठे थे टाइम्स नाउ Navbharat पर, कह रहे थे कि जो लोग कुरान पढ़ते हैं, इस्लाम मानते हैं, वो यही कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी कि अल्लाह की जो इबादत करते हैं वही मुसलमान है। यहाँ पर तो आप हिंदू धर्म के अनुसार पूजा पाठ कर रही हैं, आपको तो अब वो मुसलमान नहीं मानते।
उनके मानने ना मानने से कुछ नहीं होता, क्योंकि मैं कुरान भी मेरे घर रखे हुए हैं, अंदर कुरान भी है, अभी दिखाऊं आपको, नमाज भी पढ़ी जाती है, कुरान भी पढ़े जाते हैं, और मुझे पूजा पाठ अच्छी लगती है, इसमें मुझे भगवान में अल्लाह नज़र आता है तो मैं ये भी करती हूँ, मुझे बहुत खुशी होती है अंदर से। मौलाना कुछ भी कहें कहते रहें, इनके कहने से मैं ना तो हिंदू बनूंगी ना मुसलमान बनूंगी, लेकिन मैं एक इंसान हूँ, मैं एक इंसान ही रहूँगी, दोनों धर्मों को मानने वाली।